Hello friends, welcome back to my channel. Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। घर का काम हो या किचन का काम हो, हमें किसी न किसी काम में परेशानी का सामना तो करना ही पड़ता है, लेकिन अपने हम इन कामों को कुछ tips और हैक्स के थ्रू करें तो यही काम चुटकियों में और बड़ी ही आसानी से हो जाते हैं। मैं आपके लिए कुछ tips और ट्रिक लेके आई हूँ जो आपके रोज़ के मुश्किल कामों को बहुत ही आसान बना देंगे। देखिए, इस तरह के पैकेट तो हम सबके घर में पड़े ही रहते हैं। ये मेरे पास कुछ दाल के पैकेट हैं और मसाले के, तो इस तरीके के आपके घर में भी पैकेट पड़े ही होंगे। इनका यूज़ कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बताती हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पे अचार की शीशी ले ली है। जब हम इस तरीके से अचार की शीशी को फर्श पे या फिर कहीं मैट पे रखते हैं तो आपने देखा होगा कि नीचे से एकदम से हमारा फर्श या मैट जो है वो गंदा हो जाता है, क्योंकि इन शीशी या डब्बों के नीचे चिकनाहट लगी होती है जो हमारे फर्श को गंदा कर देती है। तो इन चिकने बर्तनों को हमने सीधा फर्श पे नहीं रखना है। हमने क्या करना है कि इन खाली पैकेटों को इनके नीचे इस तरीके से रख देना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस किस कोने में देखी जाती है। ये दाल का पैकेट बड़ा है तो हम क्या कर सकते हैं कि इस पे एक साथ दो बर्तन भी रख सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप इनको कितना भी हिलाएं आपका फर्श बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा, क्योंकि इनके नीचे हमने प्लास्टिक डाल दिया है। जब आपको लगे कि ये पैकेट तेल से गंदा हो गया है तो आपने क्या करना है कि उसको हटा देना है और फिर दूसरे पैकेट को इनके नीचे रख देना है। इससे आपका फर्श बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। कई बार हनी की बोतल भी नीचे से चिपचिपी हो जाती है, आप इस पे रख सकते हो और तेल की बोतल को भी आप इस तरीके से रख सकते हो। चलिए देख लेते हैं अगली tips क्या है। देखिए, मैंने यहाँ पे जैम की बोतल ले ली है। इनके ढक्कन जो है वो इस तरह के होते हैं। अचार की शीशी में भी ऐसे ढक्कन लगे होते हैं जो आसानी से खुलते नहीं है। तो इसके लिए हमने क्या करना है कि चम्मच ले लेना है और ढक्कन की साइड में इस तरह से टैप टैप करते हुए जाना है। आप देखोगे कि बड़ी आसानी से शीशी का ढक्कन जो है वो खुल जाएगा। कई बार क्या होता है, अगर इस तरह के ढक्कन हो तो उन्हें कितना भी जोर से खोलें वो खुलते ही नहीं है, लेकिन इस तरीके से बड़ी ही आसानी से ढक्कन जो है वो खुल जाता है। फ्रेंड्स, ये छोटे छोटे tips बहुत ही काम के होते हैं। इनसे हम अपना मुश्किल से मुश्किल काम बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। बस आपने इस तरीके से चम्मच से ढक्कन पर टैप टैप करते हुए जाना है और आपका ढक्कन बड़ी ही आसानी से खुल जाएगा। आपके हाथों में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। फ्रेंड्स, आप इस ट्रिक को जरूर ट्राई करके देखना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये ट्रिक कैसा लगा। चलिए देख लेते हैं अगली tips क्या है। देखिए, हमने सबसे पहले क्या करना है कि गैस को ऑन कर लेना है और फिर इसकी आंच को धीमा कर लेना है। देखिए, मैंने फूलगोभी का पीस ले लिया है। अब क्या करना है कि फूलगोभी के डंठल वाली साइड को हमने गैस पर इस तरीके से सेक लेना है। इससे क्या होगा कि फूलगोभी के अंदर जो भी कीड़ा है वो बड़ी आसानी से बाहर निकल जाएगा। फूल गोभी के डंठल में और फूल के अंदर इतने छोटे छोटे कीड़े होते हैं, जब हम गोभी को काटते हैं तो वो हमें दिखाई भी नहीं देते हैं। लेकिन हम इस तरीके से गोभी को गर्म करेंगे तो होगा क्या कि कीड़े जो हैं वो बाहर निकल जाएंगे। तकरीबन एक मिनट तक मैंने गोभी के डंठल को जला लिया है। अब हमने क्या करना है कि डंठल को गोभी से काटकर अलग कर लेना है। देखिए, मेरी गोभी के फूल में एक भी कीड़ा नहीं था। इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं कि हमारी गोभी के अंदर कीड़े हैं या नहीं। अगर डंठल में कीड़ा आए तो आपने सोच लेना है कि फूल में भी कीड़ा है।
आप यहाँ पे पत्ता गोभी भी ले सकते हो। गोभी से कीड़े निकालने का ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना। हमने गोभी के डंठल को काटकर अलग कर लिया है। चलिए अब देख लेते हैं कि इसको साफ रखने का दूसरा तरीका क्या है। सबसे पहले हमने क्या करना है कि गोभी को इस तरीके से काट लेना है। आपने इसके छोटे छोटे पीस कर लेने हैं, देखिए इस तरीके से। और आपने देखते जाना है कि इसके अंदर कोई कीड़ा तो नहीं है। फूल गोभी और पत्ता गोभी को कभी भी जल्दबाजी में नहीं काटना है, इन्हें आराम से काटना होता है क्योंकि इनके अंदर बहुत छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो हमें आसानी से दिखाई नहीं देते हैं। इसलिए इन्हें जब भी काटना है तो बड़े ही आराम से काटना है और चेक करते रहना है। अगर हम गोभी को जल्दबाजी में काट लें और फिर पानी से धोकर इसकी सब्जी बना लें तो हो सकता है कि इसके अंदर कोई कीड़ा भी रह गया हो, तो इसको हमने धोना भी बहुत ही तरीके से होता है। तो मैं आपको तरीका बताऊंगी कि हमने गोभी को कैसे धोना है। सब्जी और फलों में बहुत ज़्यादा कीटनाशक छिड़के होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही नुकसान करते हैं। इसलिए सब्जियों और फलों को खाने से पहले इन्हें बहुत ही तरीके से धोना चाहिए ताकि इनके अंदर कोई भी कीड़ा और केमिकल ना रहे। गोभी के टुकड़े आप अपने मन मुताबिक बड़े या छोटे कैसे भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने क्या करना है कि गोभी को काट लेना है। तो देखिए मैंने गोभी को काट लिया है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि ये जो डंठल हमने रखे हैं इनका हम क्या करेंगे। कुछ लोग तो क्या करते हैं कि इन डंठल को ऐसे ही फेंक देते हैं और सब्जी में नहीं डालते, लेकिन मैं क्या करती हूँ कि इनको सब्जी में डाल लेती हूँ। इसी तरीके से आपने भी क्या करना है कि इनको सब्जी में डाल लेना है। इन डंठल का सब्जी में स्वाद भी बहुत आता है और ये हरे हैं तो ये सेहत के लिए भी अच्छे हैं। तो आपने इनको क्या करना है कि सब्जी में डाल लेना है। और ये जो डंठल का हार्ड वाला हिस्सा है इसको क्या करना है कि हमने निकाल लेना है और जो अंदर वाला हिस्सा है इसको भी हमने सब्जी में डाल लेना है। ये भी सब्जी में सेहत के लिए बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद होता है। और जो तरीका मैं आपको सब्जी को धोने का बताऊंगी आपने भी उसी तरीके से सब्जी को धोना है और फिर पकाना है। सब्जियों को हेल्दी बनाने का सबसे बढ़िया तरीका है उसे सही तरीके से धोना। देखिए मैंने गोभी को काट कर तैयार कर लिया है और ये जो डंठल है इनको हमने फेंक देना है। अब हमने क्या करना है कि एक खाली बर्तन ले लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह का बर्तन आपने भी ले लेना है और फिर गोभी को इसके अंदर डाल देना है। ये जो सब्जी को धोने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। इस तरीके से आप भी अपने घर की सब्जियों को धोया करें। सब्जियों के ऊपर जो कीटनाशक स्प्रे किया होता है उसका असर जो है वो इस तरीके से ख़त्म हो जाता है। अगर आप कोई फ्रूट खा रहे हैं जैसे अंगूर हो गया, सेब हो गया, आम हो गया या कोई और फ्रूट, तो आप इस तरीके का यूज़ कर सकते हो। आप क्या करना है कि पानी डाल देना है इसके अंदर। अगर आप चाहें तो गुनगुना पानी भी ले सकते हो, लेकिन गर्मियों का टाइम है तो मैंने नॉर्मल पानी ही लिया है। अब जो मेन चीज़ है वो है नमक। अब आपने क्या करना है कि इसमें एक चम्मच नमक का डाल लेना है। अब आपने क्या करना है कि इस फूल गोभी को आपने कम से कम पानी में 20 या 25 मिनट के लिए ऐसे ही रखे रखना है। फलों और सब्जियों को इस तरीके से धोने से इनके ऊपर जो कीटनाशक स्प्रे किया हुआ है उनका असर पूरे तरीके से ख़त्म हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं कि अगली टिप क्या है। देखिए जब हम कोई चीज़ फ्राई करते हैं तो तेल के अंदर इस तरह के कण जो हैं वो बच जाते हैं। तेल को साफ़ करने के लिए हम क्या करते हैं कि कोई बर्तन और छलनी ले लेते हैं और फिर देखिए हम क्या करते हैं कि तेल को छानने लगते हैं, लेकिन ये छानने का सही तरीका नहीं है। इससे क्या होता है कि हमारी छलनी एकदम से चिकनी हो जाती है। तो इसके लिए मैं बहुत ही बढ़िया ट्रिक लेके आई हूँ।
आपने क्या करना है कि इस तरह का पतले वाला क्लॉथ बैग ले लेना है। ये जो पतले वाला क्लॉथ बैग है, ये बहुत ही बढ़िया से काम करेगा। मुझे पूरे यकीन है कि ये जो तेल को छानने का मैं आपको तरीका बताऊंगी, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इससे क्या होगा कि हमारी छलनी बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी और बड़ी आसानी से हम उसको धो सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से मैंने एक शॉपिंग बैग के चार पीस कर लिए हैं। अगर इस तरह की बैग आपके पास भी होगी तो आपने उसे फेंकना नहीं है, ये बहुत ही काम की होती है। ये इतनी बढ़िया ट्रिक है कि अगर आपने इसे एक बार यूज़ कर लिया तो आप इसे बार बार यूज़ करोगे। अब आपने क्या करना है कि चाय छानने वाली छलनी को ले लेना है और देखिए कपड़े को इस तरीके से छलनी के ऊपर रख देना है। और फिर जिस बर्तन में आपको तेल को छान के रखना है उस बर्तन को ले लेना है और फिर अपने तेल को छानना शुरू कर देना है। तेल के अंदर चाहे कितने बारीक कण हो या मोटे कण हो, तेल बड़े आसान तरीके से छन जाएगा। आपके तेल के अंदर एक भी कण नहीं जाएगा। जब हम कोई भी चीज़ फ्राई करते हैं तो इस तरह से हमारा थोड़ा सा तेल बच जाता है और उसके अंदर कण बहुत ज़्यादा बच जाते हैं, तो उसे साफ़ करने का ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। तो देखिए, मैंने तेल को छान कर अलग कर लिया है। आप देखना आपके तेल के अंदर एक छोटा सा भी कण नहीं जाएगा, जितने भी कण हैं सब कपड़े के ऊपर इकट्ठे हो जाएंगे। हमारा तेल एकदम से पहले की तरह साफ रहेगा। तो इस तरीके का यूज़ आप कर सकते हो। इससे तेल बहुत अच्छे तरीके से छन जाता है। देखिए कितनी पूरी सी बन गई है। तेल को बिल्कुल साफ तरीके से छानने का ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। आप इसे मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करके देखना। अगर हम तेल को सीधा छलनी से छानते हैं तो हमारी छलनी एकदम से काली पड़ जाती है, लेकिन देखिए इस तरीके से हमारी छलनी बिल्कुल भी काली नहीं हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.